हैं लो फ्रेंट्स आज आपका स्वागत है मेरे यूटुब चैनल टेक वर्ल्ड में सबसे पहले तुम्हें आपको बताया हूंगे दीजमेदास वंडर अप्लिकेशन में बेकरी एग स्वीट शॉप को कैसे क्रेट करना है पहले तो हमें जाना है दीजमेदास वंडर अप्ल धाने करेट एल थाया इंटनी होगी जलिया लोग इन आपकानव फोलनेम mm एंटर करनी लाय यहाम पर इम A PDF k्रिएटें हो प्रीजिस्टर में नहीं होग करनी है then यहाँ पर password create करनी है then register पर click करना है then यह हो गया register अब हमें store listing पर जाना है यहाँ पर shop name enter करनी है जो भी आपकी दुकान का नाम होगा यहाँ पर enter करना है then shop क्या टैजरी को भी enter करनी है then यहाँ पर current location को select करनी है next step पर select state कीजिए next step पर city next step पर area enter करनी है next step पर address enter करनी होगी जो भी आपकी address होगी यहाँ पर enter करना है यहाँ पर pan या आधार को select करनी है then यहाँ पर trade license जो भी आपकी दुकान की लाइसेंस होगी ना इसे यहां पर इंटर करनी है, trade license यह होगे, जैने आपर FSA C.A.I. license को भी अपलोड कर दीने हैं आपके पस हो तो अपलोड कर सकते हो, आपके पस ना हो तो electricity bill को भी यहां पर अपलोड कर सकते हो जैने आपर photos को add करनी है बेकरी की, then register यह हो गया है register, action completed हो चुकी है, shop listed successfully, explore order space order space explore करने के बाद आपको यहां पर दिखाया देगा interface, all orders, finding orders, confirm orders, or delivered orders, or total products और टॉप में membership के राइट में जो circle है, यहां पर subscription date और bell icon पर notifications मिल जाएंगे, और आप easily share भी कर सकते हो, left side पर, then यहां पर three horizontal buttons पर click करनी है, यहां पर आपको green label वाली जो button दिखाया दे रहे ना, यहां पर click करने पर आप यह active हो जाएगी दुकान, जो आप customer application में दिखाय देगी, अगर आप in active करते हो ना friends, तो आपकी shop unavailable हो जाएगी, then profile setting पर click करनी है, profile setting पर click करने पर आपको यहां पर options मिलेगी है, delivery और pick up, आप delivery भी जाए सकते हो, pick up भी जाए सकते हो, मैं देते हूं delivery, then यहां पर how many kilometer serving को भी upload करनी है, जितनी दूरी पर आप अपने दुकान को दिखाना चाते हो, तो यहां पर upload कर दीजिये, then यहां पर delivery charges को enter कर दीजिये, then यहां पर free delivery अब हो, अगर कोई ग्राह को free में delivery देना चाते हो, ज्यादा products करीदने पर, तो आप यहां पर दे सकते हो, then updated, यह होगा update, अब यहां में जाना है, add product पर, यहां पर product name को enter करनी होगी, and select category करनी होगी, then यहां पर original price, जो भी इसकी original price होगी, यहां पर enter कर देनी है, अब discount में आप discount दे सकते हो, और unit में जितनी है, unit, then stop, यहां पर description में लिख दिया है, यहां पर हमें cake की photos को upload करनी होगी, जितने चाहां अब उतने photos को upload भी कर सकते हो, यह हो गई photo uploaded, then अब हमने add product कर देनी है, यह हो गई है, product added, okay, then अब हमने next product को भी add करनी होगी, add product पर जाके next product को add कीजिए, then यहां पर sub category को select कीजिए, then यहां पर original price को भी enter कर दीजिए, जो भी इसकी original price होगी, यहां पर enter कर दीजिए, then यहां पर discount पर भी दे सकते हो, आप, then यहां पर unit, then यहां पर stock देनी है, same procedure है, then यहां पर photos को upload करनी है, then add product, product added, okay, अब हमें जाना है, subscription page पर, यह product add हो चकी है, अब edit भी कर सकते हो, delete भी कर सकते हो, अब हमें जानी है, subscription पर, यहां पर subscription करने पर, आपकी दुकान, customer application में दिखाई देगी, यहां पर आपको बहुत सारे packages मिल जाएंगे, जहां पर आपको select करनी है, 30 days वाली, 180 रुपीस, क्योंकि यह first offer है, हमारे beginners application का, क्योंकि यह new, newly launched application है, मैं क्लिक करती हूँ, pay now पर, 180 रुपीस वाले package पर, then यहां पर card, you pay, net banking, wallet, जिससे तहाई आप कर सकते हो, easily payment को, monthly subscription तो करना ही पड़ेगा, monthly या फिप्टो yearly भी कर सकते हो, और action completed हो चुकी है, payment successful, 30 days के लिए subscribe हो चुके है, अब हमने जाना है, orders, हमें अब customer application पर जाके, order देनी होगी, जैसे customer, फूक करता है, order, वैसे ही, अब हमें जाके, बूक करनी होगी, मैं बताती है, उप्रेंट कस्टमर application पर, यहां पर आ गई है, जो हमने shop create किया था, यहां पर add करनी है, successfully added to card, अब हमें card पर जाना है, हाट पर जाने के बाद चेक आउट करनी है, select address, then continue, then successfully ordered, अब हमें जाना है, वेंडर application पर, अपने orders को चेक करने के लिए, यहां पर order आज चुका है, अब हमें accept करनी है, then अब हमें confirm orders पर जाना है, confirm orders पर जाने के बाद, अब हमें पर जाने के बाद आपको यह notification पैनल में message आजाएगा, thank you friends, thank you for watching this video, जरूर follow कीजिए, इस instructions को, thank you, और series को continue रखना, like, share और subscribe करना मत भूलिएगा, thank you, आपको निए के अजायगा, यह उसाँ, झाले के झाले क खूल झाले के अजाएगा, आपको पांभे जाएगा, कि अजाएगा र्टी तो провод में के भी排 घजएगा Sharing आपको की तो जाएगा, wanna झाल झाल